हेलो गाइस, तो कैसे हो, क्या चल रहा है? तो आपका मेरी चैनल में स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम रिव्यू करेंगे 2021 की Kannada language action drama film Pogaru का, जिसको हिंदी डब वर्जन में सेम नाम से रिलीज किया गया है। फिल्म को लिखा और डायरेक्ट किया हुआ है नंद किशोर ने। लीड रोल में देखने को मिलेंगे Dhruva Sarja और rashmika Mandanna. कहानी की बात करें तो शिवा, जिसका रोल प्ले करते हुए नजर आएंगे Dhruva Sarja, जो अपने बचपन में अपने पिता को खो देता है और उस समय के दौरान उसकी माता, जिसका रोल प्ले कर रही है पवित्रा लोकेश, वो अपने बेटे को उसी हालत में छोड़कर दूसरी शादी कर लेती है और इन सभी चीज़ों की वजह से शिवा की लाइफ में काफ़ी बड़ा इफेक्ट पड़ता है और धीरे धीरे वो केयर फ्री लाइफ जीने लगता है, जिसकी वजह से वो पूरी तरह से राउडी बन जाता है। लेकिन जैसे ही थोड़ा समय बीतता है तो शिवा की कॉलोनी में एक टीचर आती है, जिसका रोल प्ले कर रही है rashmika Mandanna. उसके आने के बाद शिवा को उससे प्यार हो जाता है और शिवा की लाइफ में जब उस टीचर की एंट्री होती है तो पूरी तरह से उसकी लाइफ चेंज हो जाती है। और उसके बाद शिवा किस तरह से अपनी माँ का प्यार फिर से जीतता है और उसके दूसरे कुछ इश्यूज है वो किस तरह से सॉर्ट आउट करता है, यही फिल्म की कहानी है। फिल्म के राइटर डायरेक्टर यानी कि नंद किशोर, जिन्होंने फिल्म की कहानी को रूटीन वे में दिखाया हुआ है। फिल्म की स्टोरी पूरी तरह से प्रिडिक्टेबल है, लेकिन जिस तरह से मास एलिमेंट को उन्होंने एग्जीक्यूट किया हुआ है वो परफेक्ट नजर आ रहा था। उन्होंने जिस तरह से कमर्शियल मैनर में Dhruva Sarja का कैरेक्टर दिखाया हुआ है पूरी तरह से मास ऑडियंस को अट्रैक्ट करेगा। बाकी उनके नरेशन में ऐसा कुछ नयापन देखने को नहीं मिलता है। फिल्म की एडिटिंग की बात करें तो उतनी कुछ खास नजर नहीं आ रही थी। कैमरा वर्क शानदार था, साथ ही में जो बैकग्राउंड म्यूजिक था वो बढ़िया तरीके से सीन को सपोर्ट कर रहा था। मास सीन में वो बैकग्राउंड म्यूजिक बढ़िया सा टच दे रहा था। इस फिल्म में Dhruva Sarja के कैरेक्टर के ऊपर काफी बढ़िया काम किया हुआ है और जिस तरह से उनका एक मास लुक तैयार किया हुआ है उस पर उनकी बॉडी लैंग्वेज, एक्सप्रेशन, वो सभी चीजें परफेक्ट तरीके से सूट कर रही थी। Dhruva Sarja ने अपना काम बखूबी निभाया हुआ था। Rashmika Mandanna जो फिल्म में काफी क्यूट नजर आ रही थी, उनका रोल छोटा था, उस रोल में कॉमेडी सीक्वेंस भी थे, उन्होंने बढ़िया तरीके से उनको डिलीवर किया हुआ था। साथ ही में जिस तरह से उन्होंने अपने रोल को निभाया हुआ है वो कन्विंसिंग नजर आ रहा था। Dhruva Sarja और rashmika Mandanna की केमिस्ट्री आपको जरूर पसंद आएगी और उन दोनों के बीच में जो कॉमेडी कन्वर्सेशन क्रिएट की हुई है वो आप में जरूर डिसेंट फन क्रिएट करेगी। फिल्म के फर्स्ट हाफ में आपको एक कॉमेडी और मास एंगल देखने को मिलेगा, जहां पे फर्स्ट हाफ का जो इंटरवल ब्लॉक क्रिएट किया हुआ है वो डिसेंट वे में हैंडल किया हुआ था। लेकिन जिस तरह से बाकी सभी चीज़ें फर्स्ट हाफ में दिखाई हुई है वो सभी चीज़ें रूटीन थी। वो हीरो का कैरेक्टर था वो भी ओवर द टॉप नजर आ रहा था और इसके अलावा जो लव ट्रैक दिखाया हुआ है rashmika Mandanna और Dhruva Sarja के बीच में, वो भी उसमें भी कुछ नयापन नजर नहीं आ रहा था, उसको थोड़ा इफेक्टिव मैनर में दिखाना चाहिए था। इसके अलावा फिल्म के सेकंड हाफ में आपको कुछ एक्शन सीक्वेंस देखने को मिलेंगे, साथ ही में कुछ बेहतरीन इमोशनल सीन्स भी देखने को मिलेंगे जो फिल्म के सेकंड हाफ को बेटर करने की कोशिश कर रहे थे। इसके अलावा फिल्म में जो फ्लैशबैक एपिसोड दिखाया हुआ है, जहां पे लीड कैरेक्टर का जो ट्रांसफॉर्मेशन दिखाया हुआ है वो बढ़िया था। हालांकि सभी चीजें प्रिडिक्टेबल थी, लेकिन फिर भी वो सीन आपको जरूर पसंद आएंगे। और फिल्म का क्लाइमैक्स रेगुलर मास मसाला फिल्म में जिस तरह से होता है सेम उसी तरह का था। तो मैं 2021 की Kannada language action drama film Pogaru को 5.5 आउट ऑफ 10 की रेटिंग देता हूं। तो कुल मिला के बात करें तो Pogaru out and out regular masala film है।
जो खास करके मास ऑडियंस के लिए ही है। इसके अलावा जो ऑडियंस इस फिल्म से कुछ नयापन एक्सपेक्ट कर रही है, कुछ यूनिक एक्सपेक्ट कर रही है, तो वो इस फिल्म से डिसअपॉइंट होंगे। अगर आपको रेगुलर मास मसाला वाली फिल्में पसंद आती है तो ये फिल्म आपके लिए है, अदरवाइज इस फिल्म को स्किप कर सकते हो। तो बस गाइस आज के रिव्यू में इतना ही था। आई होप आपको ये रिव्यू पसंद आया होगा। अगर रिव्यू पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और अगर आप ये फिल्म देखते हो तो फिल्म देखने के बाद हमें comment करो कि आपको ये फिल्म कैसी लगी। तो और भी ऐसे नए साउथ इंडियन मूवी के हिंदी रिव्यू के लिए, अपकमिंग साउथ इंडियन मूवीज की न्यूज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.